कन्या राशि वाले जातकों को कहना चाहेंगे किस उम्र में आपकी किस्मत खुलती है, कैसे आप महान बनते हैं, किस प्रकार से बनते हैं, कौन सा उम्र में बनते हैं। तो आपको कहना चाहेंगे कि आप किन सा उम्र का पड़ाव होता है जो कि आपकी किस्मत साथ देती है, किस उम्र में किस्मत चमकने लगता है, व्यक्ति बनता है धनवान, कैसे बनता है, नसीब कैसे चमकता है, आपका किस प्रकार किस्मत चमकती है, वैतनीय भाग्य किस प्रकार होती है, तकदीर, लक और फॉर्चून किस प्रकार एक साथ आपके साथ होती हैं। तो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपको फिर से एक कोरोना ताजे वीडियो में Lord Krishna G में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाएंगी, क्योंकि आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कन्या राशि वाले जातकों को कैसा व परिवर्तन किस उम्र में मिलते हैं, किस प्रकार पड़ाव में मिलते हैं, कौन सा उम्र में पैसा जोगा जाता है, कौन सा उम्र में बर्बादी की कगार होती है, पैसा होते हुए ना कुछ भी हाथ में हाथ नहीं रह जाती हैं। तो आपको कहना चाहेंगे वीडियो के अंत तक बने रहें, उससे पहले आप सभी लगातार वीडियो के बने रहें और वीडियो को उससे पहले लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको इसके माध्यम से प्राप्ति हो सके और आप आने वाले दिनों को और भी से ज्यादा बेहतर और शुभ बना सकें। आप सभी यदि माता लक्ष्मी जी के भक्त हैं तो भक्त कन्या हैं तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। तो कन्या राशि वाले जातकों को कहना चाहेंगे कि उम्र कैसा होता है, किस पड़ाव में सर हमें बहुत ही सफलता मिलती है, किस उम्र में किस्मत चमकने लगती है, व्यक्ति बनता है धनवान, किस्मत, नसीब, वैतन्य भाग, तकदीर, लक और फॉर्चून से कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि हर व्यक्ति के जीवन पर अत्यधिक गहरा प्रभाव छोड़ते हैं। सफलता, असफलता, सुख दुख, अमीरी गरीबी, जब जीवन मरण, ले लेन देन आदि को किस्मत के जोड़ कर देखा जाता है। हर व्यक्ति जानना चाहता है कि उसकी किस्मत कब चमकेंगी, कब चमकेंगी, कब चमकेंगी, आखिर कब होगा, वह मालामाल कब होंगे, कब उनकी किस्मत उसके द्वार लक्ष्मी को ले आएंगी। हर व्यक्ति ये जानना चाहता है कि उनका उसका कुछ अच्छा समय कब आने वाला है, कब उसके पास बहुत ही सारा पैसा आने वाला है, बहुत ही सारा खुशियां आने वाला है। भले ही हमारा समाज कितना भी आधुनिक हो गया हो, पर भी अभी भी कहीं ना कहीं किस्मत पर अत्यधिक विश्वास करते हैं, किस्मत के भरोसे बैठते हैं, भाग्य को देखते हैं, भाग्य को कोसते हैं। इस लेख के माध्यम से हम आपको जन्म कुंडली के लगन के अनुसार बताते चले जाएंगे कि कब किस व्यक्ति की किस्मत के द्वार खुलने लगते हैं और कब होगा व्यक्ति धनी मालामाल। तो आइए जानें कि जन्म लगन के अनुसार उम्र के किस पड़ाव में व्यक्ति का भाग्योदय होता है, जिससे वह बनेगा मालामाल, आप भी बनेंगे मालामाल। प्राचीन भारतीय ज्योतिषों के महान ग्रंथ भृगु संहिताओं के फलित का ना होते हुए कोई विकल्प नहीं होता और ना ही कोई चुनौती, क्योंकि ये अद्वितीय आध्यात्मिकताएं ज्ञान की प्रकृष्टाओं के प्रकट हुई परिज्ञान का परिणाम है। ज्योतिष शास्त्र के पूर्व तक प्रमुख रूप से अठारह ऋषि माने जाते हैं। वही स्वयं ब्रह्मा जी ने भी इस ज्योतिष का ज्ञान सूर्य को दिया था।
सूर्य ने इसे विभिन्न युगों को विग्रह आदि महाश्रियों को दिया गया और विग्रह ज्योतिष संहिताओं की रचना की कृष्ण विग्रह ऋषि भृगु द्वारा की गई। भृगु संहिताएँ संस्कृत भाषा में पात्रों पर लिखी गई थी, जिसके दक्षिण भारतीय ज्योतिष सोचियों ने ताड़ के पत्तियों पर लेखांकित जांकित तमिल भाषा में अनुवादित किया गया था। विग्रह संहिताओं को तमिलनाडु के लोग विग्रह नाड़ी के नाम से जाने जाते थे। विग्रह संहिताओं के बारे में पढ़ने जो कुंडली के द्वादश भाव में स्थित नव ग्रहों के फल का कथन हेतु महर्षि भृगु ने भृगु संहिता की रचना की थी। भृगु संहिताओं के कुंडली के जन्म लगन अनुसार बताया गया है कि व्यक्ति का भाग्योदय कब होगा, कुंडली किस प्रकार का प्रथम भाव जिस राशि का होता है कुंडली उसी लगन में मानी जाती है, जो कि उसी वक्त में उसकी किस्मत खुलती है, किस्मत का साथ होता है, अनेक प्रकार का लाभ मिलता है और घर में सुख शांति बनती है, अनेक प्रकार के चीजों में वृद्धि करने का मौका भी मानी जाती है। आपको कहेंगे ऐसी चीजें आपके साथ होती हैं, ऐसे उम्र में आपको सफलता मिलती है तो कैसे आपको धन जोगना है, किस प्रकार आपके जीवन में खुशियां आती हैं। तो कन्या राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे इस लगन वाले व्यक्ति को किस्मत के द्वार बाईसवें उम्र में, बाईस में, पच्चीस में और बत्तीस में, वह तैंतीसवें, वह पैंतीसवें, वह छत्तीस वर्ष की आयु में खुलते हैं, जो कि बाईस साल की उम्र में पहला पड़ाव होता है, जो कि इसमें धन को जोक सकें तो ठीक है, नहीं तो पच्चीसवें वर्ष पच्चीसवें वर्ष में आपको वह धन फिर से मिलेंगे, उसे भी सोख पाए तो ठीक है, नहीं तो बत्तीसवें में मिलेंगे या तैंतीसवें मिलेंगे। पैंतीस में और छत्तीस वर्ष की आयु में आपकी लास्ट होंगी, आखिरी होंगे। यदि आप जोग सकते हैं तो उसे जोग सकते हैं, नहीं तो आप बर्बाद हो जाएंगे, किसी भी घर का ना घाट करेंगे। आपको कहना चाहेंगे किस्मत के भरोसे हरदम बैठे, लेकिन उसके विश्वास रखें और अपना कार्य अपनी मेहनत व लगन दिखाते रहें, तो ही आपकी जीवन खुशहाल जीती है और अनेक प्रकार के उन्हीं की किस्मत से आपका द्वार खुलता है और अनेक प्रकार के सुख सुविधाओं में आप वृद्धि कर सकते हैं। उन्हीं की कृपा, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा और अनेक देवी देवताओं की कृपा से आप बहुत ही अच्छे सुखी जीवन की आनंद लेते हैं। उन पे यदि विश्वास रखते हैं तो जय माता दी, जय माता दी जरूर लिखें, क्योंकि उनके दरबार से आपकी, उनके दुआ से, आपके दुआ से और माता रानी के दुआ से आप पले पुतित रहेंगे, अनेक प्रकार के लाभ मिलेंगे, घर में सुख शांति बनी रहेंगी, अनेक प्रतिक्रियाओं में जीत हासिल होंगी। आपको कहेंगे कि ऐसी चीजें में सविकताएं रखें जो कि आपके मान सम्मान पर बेहतर प्रतिष्ठाओं को घात न लगा पाए और बेहतर कार्य कर सके। यदि आप सभी को बताना चाहेंगे वीडियो का कोई एक छोटा सा भी पार्ट आप सभी को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, जो कि आपको रोजाना राशिफल भी समय से प्राप्त हो सकेंगे। धन्यवाद।